Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ tawanaan. इसके लिए मैंने यहाँ पर maida ले लिया है और बेकिंग पाउडर, Baking soda, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे नमक, yeast और शुगर और Milk powder डालकर इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। तो जो भी INGREDIENTS हैं मैं आपको स्क्रीन पे भी दे दूँगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो paneer बनाने के बाद जो पानी निकलता है मैंने उसको यूज़ किया है। और हर घर में यह नहीं होगा तो आप थोड़ा सा कर्ड के साथ पानी को मिक्स करके यूज़ कर सकते हैं, या तो फिर आप नॉर्मल जो हल्का गर्म पानी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जब मेरा डो लग गया, डो थोड़ा नरम था, नरम बनाना है आपको भी, तो उसके बाद मैंने थोड़ा सा यहाँ पर Ghee लगाया। Ghee लगाकर इसको मैंने अच्छा से मिक्स कर दिया, तो हाथ में चिपकने के लिए बंद हो गया। तो अब मैंने क्या किया, इसे ढककर 40 मिनट के लिए अंदर साइड में रख दिया। तो 40 मिनट के बाद मेरा डो जो है हल्का फर्मेंट हो गया था। तो अब मैं यहाँ से थोड़ा सा पोर्शन लूँगी और इसे बेलूँगी, एक रोटी जैसा मैं इसे बनाऊँगी। नॉर्मल जो हम पराठे बनाते हैं घर पे उतना ही थिकनेस रखना है, क्योंकि ज़्यादा मोटा आप मत रखिए, क्योंकि ये और मोटा होता है जब हम इसको फ्राई करते हैं, तवा में सेकते हैं, क्योंकि इसमें हमने baking powder, baking soda, yeast सभी डाला है ना, तो ये अच्छा से फूल जाता है, मोटा होता है, तो इतना थिकनेस काफ़ी है। तो मैंने यहाँ पर एक रोटी बना लिया है, अभी दूसरा बना कर भी दिखा रही हूँ आपको। उसके बाद मैं फिर आपको सेक कर दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मेरा दूसरा रोटी भी हो गया है। तो चलिए अभी हम इसको सेकते हैं तवा में। तो यहाँ पर मेरा तवा गरम था, तो मैंने यहाँ पर रोटी डाल दिया है। अब एक तरफ में हल्का सा कलर आने के बाद मैंने इसे टर्न कर दिया है। टर्न करने के बाद में मैंने यहाँ पर Ghee लगा दिया है। आप butter भी लगा सकते हैं। Butter मैंने नहीं लगाया क्योंकि मेरा ये प्लान नहीं था पहले से ये मैं नान बनाने का। अगर प्लान होता तो मैं फ्रिज से निकाल देती थी, लेकिन ये प्लान नहीं था, इसीलिए butter बहुत हार्ड था मेरा फ्रिज के अंदर, तो मैंने Ghee यूज़ किया है। आपको जो मन है वो आप यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर मेरा नान जो है बन गया है, फर्स्ट नान। तो इस तरह से, और बहुत ही सॉफ्ट था। उसके बाद मैंने दूसरा भी बनाया, तीसरा बनाया, चौथा बनाया, तो बनाकर दिखाया। उसके बाद में यहाँ पर मेरा रेडी हो गया है बहुत सारा नान। तो आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है, मैं तोड़ कर भी दिखाती हूँ। और इस इतना जालीदार बना है, आप देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर चिकन करी के साथ इसको सर्व किया था। आप किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, आपको जो भी पसंद है, paneer, वेजिटेबल्स, दाल मखनी, हर चीज़ के साथ। तो आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much, bye.